ने मेरे बटमालू बस स्टैंड की बात छेड़ी तो मुझे बहुत, बहुत अच्छा लगा। ऐसा लगा कि उन्होंने मेरे दिल को छू लिया हो, क्योंकि मैं पिछले दो हज़ार सत्रह से इस चीज के लिए लगातार लड़ रहा हूं।
हम्म।
जो आपको भी पता है, आपके टीवी पे भी मैंने कई प्रोग्राम किए थे बटमालू बस स्टैंड के बारे में, जो पीडीपी सरकार में उस पर कहीं कोई सुनवाई नहीं हुई थी। जैसे अभिजीत जी ने कहा कि ये एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल, एक गैर जिम्मेदाराना ऑर्डर निकाला था उस वक्त जब बटमालू बस स्टैंड को शिफ्ट किया था टू टू पारिमपोरा। उसको हम कब्रिस्तान कहते हैं ट्रांसपोर्ट का, हमारे ट्रांसपोर्ट का वो कब्रिस्तान है।
हम्म।
जो आज हालत देख रहे हैं आप ट्रांसपोर्ट की, ट्रांसपोर्ट की हालत दिन ब दिन अब बदतर से बदतर होती जा रही है।
हम्म।
और हमारी जो असेसमेंट है तारिक साहब कि अगले पांच साल बाद ट्रांसपोर्ट, लोकल ट्रांसपोर्ट आपको सड़कों पे नजर ही नहीं आएगी अगर यही हाल रहा।
हम्म।
अगर हमारा बस स्टैंड पारिमपोरा में ही रहा तो वो आपको अगले पांच साल बाद आपको ट्रांसपोर्ट सड़कों पे नजर नहीं आएगा, लोकल ट्रांसपोर्ट।
हम्म।
रही बात उसके बाद हमारे बटमालू की, जो बटमालू का जो बिजनेस है वो टोटल जीरो हो गया because of bus shifting of bus stand.
हम्म। hmm.
क्योंकि आप इसमें करते हैं एम्प्लॉयमेंट की बात, हमारे पास एम्प्लॉयमेंट जो थी तकरीबन तीस से चालीस हजार लोग जो हमारे पास वहां बाजार में काम करते थे। तकरीबन हमारे पास दस से बारह हजार जो दुकानें हैं बटमालू की दुकानें, वहां तीस से चालीस हजार जो लड़के थे जो काम करते थे हमारी दुकानों पे, जो तीन तीन गुना हमने दुकानों से उनको सी ऑफ कर दिया, क्योंकि हमारे पास बिजनेस है नहीं।
हम्म। हम्म।
आज हमारे पास एक, जहां तीन होते थे वहां एक है, तो दो तो निकल गए, दो निपट गए, किसी के पास चार थे तो उसके पास भी आज एक ही है।
हम्म। हम्म।
और उसके अलावा जो बटमालू के रहने वाले हैं, जो रेजिडेंट वहां के हैं, उनके घरों में हमारे वेयर हाउस हुआ करते थे।
जी।
उनके साथ हमारा एक एग्रीमेंट था, जो घर वाला हमें जगह देता था वेयर हाउस के लिए, उनका एक लड़का हमें लाजमन अपनी दुकान पे एम्प्लॉय रखना पड़ता था।
हम्म।
वो वहां से भी गए, उनके वो वेयर हाउस भी चले गए, वो इनकम भी उनकी चली गई। तो तकरीबन तकरीबन अगर हमारा अभी हाल ही में रविंद्र रैना जी ने भी बयान दिया था, उनके बयान का भी मैं यहाँ पे लगे हाथों खैर मकदम करता हूँ कि चलो कोई तो आया, देर आए दुरुस्त आए, कोई तो आया, कोई तो कंसर्न दिखा रहा है, किसी के दिल में तो दर्द उठ रहा है कि बटमालू के दुकानदारों में एक के दिल में एक दर्द है। आज मैं देख रहा हूँ वो बीजेपी के पास भी है, उनके दिलों में भी वो दर्द उठ रहा है, जिसमें रविंद्र रैना जी ने भी बयान दिया, अभी अभिजीत जी ने भी बयान दिया बटमालू बस स्टैंड का। मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। मुझे लगा कि पहली बार मेरा किसी टीवी प्रोग्राम में आना सफल हो गया। उसके बाद बात करते हैं तारिक साहब जो ओवरऑल बिजनेस, ये तो मैं बटमालू की बात कर रहा था।
हम्म।
अब अगर ओवरऑल बिजनेस की बात करें तो ओवरऑल जो बिजनेस है इस वक्त बिजनेस स्ट्रेस में है, क्योंकि हमारे जो बैंक अकाउंट्स है, हमारे बैंक अकाउंट्स स्ट्रेस में है।
हम्म।
उसकी वजह है दो हज़ार चौदह से लेकर आज तक। दो हज़ार चौदह में जब बाढ़ आई तो पीडीपी की सरकार थी उस टाइम, तो उन्होंने कोई भी कॉम्पनसेशन हमें ट्रेडरों को नहीं दिया, किसी भी ट्रेड फ्रेटर्निटी को, मैं चाहे होटलियर्स की बात करूं, ट्रांसपोर्ट की बात करूं, ट्रेड की बात करूं, दुकानदार की बात करूं, किसी को किसी भी तरह से कॉम्पनसेट नहीं किया।
हम्म।
उसके बाद तारिक साहब दो हज़ार सोलह आ गया, दो हज़ार सोलह में सात महीने हमारी दुकानें बंद रही।
जी।
उसके बाद दो हज़ार अठारह आ गया, उसके बाद दो हज़ार उन्नीस, बीस, इक्कीस। ये देखिए आप टोटल मिला के अगर हम देखते हैं दो हज़ार चौदह से लेकर आज तक आठ साल हो गए। आठ साल में हम जब हम असेसमेंट देखते हैं तो हमने डेढ़ से दो साल का टोटल बिजनेस किया है।
हम्म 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 हम्म
छह साल हमारे वेस्ट हो गए, बंद रही दुकानें। और बैंक जो है, बैंक का जो इंटरेस्ट है वो चौबीस घंटे उनका मीटर चालू है। हमें बताइए खुदा रहा, डेढ़ साल का बिजनेस करने वाले लोग, और आपको पता है कि हमारे यहाँ बिजनेस आवर्स चंद लिमिटेड होते हैं, सात से आठ घंटे, छह घंटे, सात घंटे हमारे बिजनेस आवर्स होते हैं समर में, विंटर में तो वो भी नहीं मिलते हैं।
हम्म
आज हम ग्यारह बजे दुकान पे आते हैं तो पांच बजे घर चले जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म, जी।
हमारे इन लिमिटेड आवर्स में हम चौबीस घंटे के इंटरेस्ट की भरपाई कैसे कर पाएंगे? उसके बाद हमारे ऊपर आती है एस एम सी की तलवार।
हम्म।
एस एम सी ने एक, एक और तलवार हमारी गर्दन पे लटका दी। उनके जो चार्जेस है चार सौ, पांच सौ, सात सौ, हजार परसेंट तक उन्होंने बढ़ा दिए हैं। आप देखिए दो हज़ार तेरह में जिस दुकान की rent charges S M C seventy five rupees कर दी थी, आज उसकी उसका चार्ज साढ़े पांच सौ रुपया है। खुदारा हमें बताए, मैं बीजेपी से यहाँ बैठे अभिजीत से या हमारे रविंद्र रैना जी जो स्टेट प्रेसिडेंट है जे एंड के के, या जो अमित शाह जी आ रहे हैं हमारे, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज इसको देख लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ का बिजनेस रिवाइव हो तो आपको एक हैंडसम पैकेज देना पड़ेगा kashmir ट्रेड को, होटल पूरी ट्रेड फ्रेटर्निटी को एक हैंडसम पैकेज देना पड़ेगा जिससे ये रिवाइव हो जाए।
जी।
और दूसरी बात, अगर मेरा बस अड्डा बस स्टैंड वापस आता है, मैं आपको एश्योर करता हूँ, गारंटी देता हूं, चालीस से पचास हजार एम्प्लॉयमेंट मैं बटमालू में जनरेट करूंगा।